नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने MSCS यानी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी 2002 के तहत राष्ट्रीय स्तर की तीन बहुराज्य सहकारी समितियों के गठन को मंजूरी दी। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रुपे और भीम-यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए 2600 करोड़ रुपए की प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने मुफ्त खाद्यान्न योजना का नाम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना रखा। भारत में प्रतिवर्ष चौंतीस लाख टन प्लास्टिक अपशिष्ट में से केवल 30 प्रतिशत का ही पुनर्चक्रण होता है और विश्व आर्थिक मंच ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023 जारी की। तो आइए सबसे पहले आपको बताते हैं इस अंक में सहकारी समितियों के बारे में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी अधिनियम 2002 के तहत राष्ट्रीय स्तर की तीन बहुराज्य सहकारी समितियों के गठन को मंजूरी दी है। तीन मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज की स्थापना से सहकार से समृद्धि यानी सहकारिता के माध्यम से समृद्धि के लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद मिलेगी। ये लक्ष्य सहकारी समितियों के समावेशी विकास मॉडल द्वारा हासिल किया जाएगा। और ये तीन नई सहकारी संस्थाएं हैं, राष्ट्रीय बहुराज्य सहकारी निर्यात समिति। इसका महत्व ये है कि ये अधिशेष वस्तुओं या सेवा के निर्यात के लिए एक अम्ब्रेला संगठन के रूप में कार्य करेगा। इसमें प्राथमिक से लेकर राष्ट्रीय स्तर की सहकारी समितियां होंगी, जिनमें प्राथमिक समितियां, जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर के संघ और बहुराज्य समितियां शामिल हैं। वो इस निर्यात समिति के सदस्य बन सकती हैं और अधिक निर्यात से वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन में वृद्धि होगी तथा रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। निर्यात में वृद्धि मेक इन इंडिया को बढ़ावा देगी, जिससे कि आत्मनिर्भर भारत को प्रोत्साहन मिलेगा और सहकारी समितियों को निर्यात से संबंधित सरकारी योजनाओं या नीतियों का लाभ प्राप्त करने में मदद मिलेगी। दूसरी समिति है राष्ट्रीय बहुराज्य सहकारी जैविक समिति। घरेलू और साथ ही वैश्विक बाजारों में भी जैविक उत्पादों की मांग और खपत की क्षमता को बढ़ाने में मदद मिलेगी। इस समिति से किसानों को एकत्रीकरण, विपणन और ब्रांडिंग के माध्यम से जैविक उत्पादों का उच्च मूल्य प्राप्त करने में मदद मिलेगी। एकत्रीकरण, प्रमाणन, भंडारण, प्रसंस्करण आदि के लिए संस्थागत सहायता प्राप्त हो सकेगी और उत्पादों की संपूर्ण आपूर्ति श्रृंखला का बेहतर प्रबंधन हो सकेगा। तीसरी समिति है राष्ट्रीय बहुराज्य सहकारी बीज समिति। ये समिति गुणवत्तापूर्ण बीजों के उत्पादन, खरीद, प्रसंस्करण, ब्रांडिंग, लेबलिंग, पैकेजिंग, भंडारण, विपणन और वितरण के लिए शीर्ष संगठन के रूप में कार्य करेगी। ये समिति देशज प्राकृतिक बीजों के संरक्षण और संवर्धन के लिए प्रणाली विकसित करने में मदद करेगी। ये बीज प्रतिस्थापन दर और बीज किस्म प्रतिस्थापन दर को बढ़ाएगी, साथ ही गुणवत्तापूर्ण बीज की खेती में किसानों की भूमिका को सुनिश्चित करेगी। गुणवत्तापूर्ण बीजों के उत्पादन से आयातित बीजों पर निर्भरता कम हो सकेगी। इसके अलावा ये समिति ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देगी और खाद्य सुरक्षा को मजबूत करेगी। हालांकि सहकारी समितियां राज्य सूची का विषय है, लेकिन बहुराज्य सहकारी समितियों को केंद्र MSCS अधिनियम 2002 के तहत विनियमित करता है। MSCS ऐसी सहकारी समितियां होती हैं जिनकी गतिविधियां एक ही राज्य तक सीमित नहीं होती हैं, बल्कि ये एक से ज्यादा राज्यों में व्यक्तियों के हितों की पूर्ति करती हैं। ये बहुराज्यीय सहकारी समितियों के मामले में सहकारिता मंत्रालय सहकारी क्षेत्र के लिए दुनिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय स्थापित करने की योजना बना रहा है। ये विश्वविद्यालय सहकारी शिक्षा, प्रशिक्षण, अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देगा। सहकारी विश्वविद्यालय 2026-27 से प्रतिवर्ष प्रबंधकीय पदों के लिए डिग्री, पर्यवेक्षक जॉब के लिए डिप्लोमा और संचालन स्तर के लिए पदों के लिए प्रमाण पत्र प्रदान करेगा। अगली खबर अर्थव्यवस्था और बैंकिंग क्षेत्र से जुड़ी हुई है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने RuPay और भीम-यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए 2600 करोड़ रुपए की प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है। इस योजना का उद्देश्य वित्त वर्ष 2022-23 में RuPay डेबिट कार्ड और भीम-यूपीआई के माध्यम से कम मूल्य वाले लेन देन को बढ़ावा देना है। इस योजना के तहत RuPay और यूपीआई का उपयोग करके पॉइंट ऑफ सेल तथा ई कॉमर्स लेन देन को बढ़ावा देने के लिए बैंकों को वित्तीय प्रोत्साहन प्रदान किया जाएगा। यूपीआई लाइट और यूपीआई वन टू थ्री पे को किफायती और उपयोगकर्ता के अनुकूल डिजिटल भुगतान समाधान के रूप में बढ़ावा दिया जाएगा। यूपीआई लाइट भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम की एक ऑन डिवाइस वॉलेट सुविधा है। ये उपयोगकर्ताओं को ऑफलाइन माध्यम से कम मूल्य के भुगतान की अनुमति देती है। इसके तहत केवल दो सौ रुपए तक की अनुमति है। UPI one two three pay feature phone यानी कि जो स्मार्टफोन नहीं होते हैं उन उपयोगकर्ताओं के लिए एक त्वरित भुगतान प्रणाली है। इसके अलावा एनपीसीआई ने दस देशों में एनआरई यानी अनिवासी विदेशी या एनआरओ यानी अनिवासी सामान्य खाता धारक, एनआरआईज यानी अनिवासी भारतीयों को अपने अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल नंबरों से यूपीआई प्लेटफॉर्म का उपयोग करने की अनुमति दी है। सदस्य बैंकों को यह सुनिश्चित करना होगा कि इस प्रकार के खातों को केवल मौजूदा विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम विनियमों और आरबीआई नियमों के मुताबिक ही यूपीआई लेन देन की अनुमति दी जाए। जिन देशों के एनआरआईज को अनुमति दी गई है उन देशों में शामिल हैं Singapore, Australia, Canada, Hong Kong, Oman, Qatar, संयुक्त राज्य अमेरिका, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और यूनाइटेड किंगडम। यूपीआई सुरक्षा उद्देश्यों के लिए सिम बाइंडिंग के सिद्धांत पर कार्य करता है। अभी तक यूपीआई सेवा केवल भारतीय मोबाइल नंबरों के लिए ही उपलब्ध थी। प्रवासी भारतीय भुगतान को सहज बनाने और महंगे अंतर्राष्ट्रीय कार्ड्स के उपयोग से बचने के अंतर्राष्ट्रीय सिम कार्ड्स पर यूपीआई भुगतान की अनुमति देने की लगातार मांग कर रहे थे। यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस एक रियल टाइम भुगतान प्रणाली है। इसे एनपीसीआई ने वर्ष 2016 में लॉन्च किया था। ये कई बैंक खातों को एक ही मोबाइल एप्लीकेशन से जोड़ती है। एनपीसीआई भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के तहत आरबीआई और भारतीय बैंक संघ की एक पहल है। ये भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए एक अम्ब्रेला संगठन है। एनआरई यानी कि नॉन रेजिडेंशियल एक्सटर्नल एनआरआईज को विदेशी आय को भारत में स्थानांतरित करने में मदद करता है। इसके विपरीत एनआरओ यानी नॉन रेजिडेंट ऑर्डिनरी खाता उन्हें भारत में अर्जित आय का प्रबंधन करने में मदद करता है।
अगली खबर खाद्य एवं पोषण और केंद्र सरकार की योजना पर आधारित है। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने मुफ्त खाद्यान्न योजना का नाम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना रखा। केंद्र सरकार ने अपनी नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना नाम दिया है। इस एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत अंत्योदय अन्न योजना और प्राथमिक घरेलू लाभार्थियों को मुफ्त खाद्यान्न उपलब्ध करवाया जाता है। ये कदम गरीबों की खाद्यान्न तक पहुँच, वहनीयता और उपलब्धता के मामले में एनएफएसए 2013 के प्रावधानों को और मजबूत करेगा। इस योजना में खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग की दो सब्सिडी योजनाओं को भी शामिल किया जाएगा। इसमें पहली सब्सिडी है भारतीय खाद्य निगम को खाद्य सब्सिडी। ये सब्सिडी उपभोक्ता सब्सिडी और बफर सब्सिडी के रूप में दी जाती है। दूसरी है उपभोक्ता सब्सिडी। ये फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा वहन की गई आर्थिक लागत और प्राप्त किए गए केंद्रीय निर्गम मूल्य के बीच का अंतर है। बफर सब्सिडी खाद्यान्न का बफर स्टॉक रखने और बनाए रखने की लागत है। एनएफएसए के तहत राज्यों को खाद्यान्न की खरीद, आवंटन और मुफ्त वितरण से संबद्ध विकेंद्रीकृत खरीद करने वाले राज्यों को खाद्य सब्सिडी प्रदान की जाती है। इससे पहले समान नाम वाली योजना यानी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को कोविड 19 महामारी के दौरान शुरू किया गया था। दोनों योजनाओं के बीच अंतर यह है कि इससे पहले एनएफएसए लाभार्थियों को रियायती दर पर खाद्यान्न मिल रहा था और इसके तहत प्रत्येक अंत्योदय अन्न योजना के परिवार को 35 किलोग्राम और प्राथमिकता घरेलू लाभार्थियों को प्रति व्यक्ति 5 किलोग्राम अनाज दिया जा रहा था। लाभार्थियों को तीन रुपए प्रति किलो चावल, दो रुपए प्रति किलो गेहूं और एक रुपए प्रति किलो की दर से मोटा अनाज मिल रहा था। इसके अलावा कोविड के दौरान पाँच किलोग्राम खाद्यान्न मुफ्त उपलब्ध कराया जा रहा था। अब सरकार ने रियायती कीमतों को समाप्त कर दिया है और एक वर्ष के लिए मुफ्त में खाद्यान्न उपलब्ध करा रही है। हालांकि अतिरिक्त पाँच किलोग्राम खाद्यान्न उपलब्ध नहीं कराया जाएगा। अगली खबर प्लास्टिक के पुनर्चक्रण से संबंधित है। भारत में हर वर्ष 34 लाख टन प्लास्टिक अपशिष्ट उत्पन्न होता है, लेकिन इसमें से केवल 30 फीसदी का ही पुनर्चक्रण किया जाता है। ये निष्कर्ष मैरिको इनोवेशन फाउंडेशन की innovation in plastics the potential and possibilities शीर्षक से जारी रिपोर्ट में सामने आया है। ये रिपोर्ट भारतीय विज्ञान संस्थान और प्रैक्सिस ग्लोबल अलायंस के सहयोग से तैयार की गई है। ये रिपोर्ट भारत में प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन इकोसिस्टम का परीक्षण करती है। इस परीक्षण के माध्यम से इस क्षेत्र में चुनौतियों और अवसरों की पहचान की जाती है। साथ ही ये रिपोर्ट व्यवसाय तथा तकनीकी नवाचारों पर विशेष ध्यान केंद्रित करती है। इस रिपोर्ट के निष्कर्षों के मुताबिक भारत एक वर्ष में 34 लाख टन प्लास्टिक अपशिष्ट पैदा करता है और इनमें से केवल 30 फीसदी ही पुनर्चक्रित हो पाता है। बाकी बचे हुए प्लास्टिक अपशिष्ट को लैंडफिल स्थलों या जलीय निकायों में डंप कर दिया जाता है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु मिलकर भारत में उत्पन्न हुए कुल प्लास्टिक अपशिष्ट में अड़तीस प्रतिशत का योगदान करते हैं। भारत में चौरानवे प्रतिशत पुनर्चक्रित प्लास्टिक अपशिष्ट को यांत्रिक पुनर्चक्रण पद्धति का उपयोग करके महीन टुकड़ों में खंडित कर दिया जाता है। प्लास्टिक अपशिष्ट के प्रभाव से कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन जैसी ग्रीन हाउस गैसें उत्सर्जित होती हैं। माइक्रो प्लास्टिक की उपस्थिति के कारण संपूर्ण खाद्य श्रृंखला दूषित हो जाती है। जानवरों, विशेष रूप से समुद्री प्रजातियों के लिए खतरा पैदा हो जाता है। इस रिपोर्ट में ये सिफारिशें भी की गई हैं कि पुनर्चक्रण को प्रोत्साहित करने के लिए भारत में लैंडफिल और अपशिष्ट दहन पर टैक्स लगाया जाना चाहिए। पे एज यू थ्रो प्रणाली लागू की जानी चाहिए। इसके तहत नागरिक मिश्रित अपशिष्ट के बैग के लिए प्रति किलोग्राम की दर से भुगतान करते हैं। प्लास्टिक बैग के उत्पादन और आयात से लेकर निपटान तक की पूरी उपयोग अवधि को विनियमित किया जाना चाहिए। इसके अलावा प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन के लिए और भी कई पहलें शुरू की गई हैं। प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 के तहत जुलाई 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पादों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। प्लास्टिक पैकेजिंग पर विस्तारित उत्पादक उत्तरदायित्व से संबंधित दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। सिंगल यूज प्लास्टिक के उन्मूलन के लिए राष्ट्रीय डैशबोर्ड लॉन्च किया गया है। अगली खबर वैश्विक जोखिम रिपोर्ट से संबंधित है। विश्व आर्थिक मंच ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023 जारी की है। ये report global risk perception survey के आधार पर प्रतिवर्ष प्रकाशित की जाती है। ये रिपोर्ट पांच श्रेणियों में प्रमुख जोखिमों को रेखांकित करती है। ये पांच श्रेणियां हैं आर्थिक, पर्यावरणीय, भू राजनीतिक, सामाजिक और तकनीकी। वैश्विक जोखिम को किसी घटना या स्थिति के घटित होने की संभावना के रूप में परिभाषित किया जाता है। यदि ये घटित होती है तो वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद, जनसंख्या या प्राकृतिक संसाधनों के महत्वपूर्ण हिस्से पर नकारात्मक प्रभाव डालेगी। रिपोर्ट में वैश्विक जोखिमों को लघु और दीर्घ अवधि के प्रभाव की गंभीरता के आधार पर रैंक प्रदान की गई है। इस रिपोर्ट में यह भी निष्कर्ष दिया गया है कि भारत के लिए शीर्ष पांच जोखिम हैं: डिजिटल असमानता, संसाधनों के लिए भू राजनीतिक प्रतिस्पर्धा, रहन सहन की लागत का संकट, ऋण संकट, प्राकृतिक आपदाएं और लघु तथा मध्यम अवधि की चरम मौसमी घटनाएं। अगले दो वर्षों में सबसे बड़ा वैश्विक जोखिम रहन सहन की लागत होगा। वहीं अगले दशक में जलवायु कार्रवाई की विफलता सबसे बड़ा जोखिम होगा। रिपोर्ट में ये मेंशन किया गया है कि कोविड 19 और यूक्रेन युद्ध के आर्थिक परिणामों के कई दुष्प्रभाव सामने आए हैं। ये है मुद्रास्फीति में वृद्धि हुई है, मौद्रिक नीतियों का तेजी से सामान्यीकरण हुआ है, कम समृद्धि दर दर्ज की जा रही है और कम निवेश का दौर शुरू हुआ है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्वांटम कंप्यूटिंग और जैव प्रौद्योगिकी जैसी तकनीकें असमानता एवं डिजिटल विभाजन को और बढ़ाएंगी। वर्तमान में दुनिया भर में जलवायु वित्त का केवल चौंतीस प्रतिशत हिस्सा जलवायु अनुकूलन के लिए आवंटित किया गया है। इस रिपोर्ट में कई सिफारिशें भी की गई हैं, जैसे कि मल्टी डोमेन और क्रॉस सेक्टर जोखिम तैयारियों में निवेश की जरूरत है, जोखिम की पहचान और पूर्वानुमान में सुधार किया जाना चाहिए, वैश्विक जोखिम से निपटने की तैयारी में सहयोग का पुनर्निर्माण करने और उसे मजबूती प्रदान करने की जरूरत है। डब्ल्यूईएफ की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में एक गैर लाभकारी फाउंडेशन के रूप में हुई थी। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। ये सार्वजनिक निजी सहयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। वैश्विक जोखिम रिपोर्ट के मुताबिक शीर्ष 10 जोखिम हैं। इन्हें दो श्रेणियों में डिवाइड किया गया है। एक श्रेणी में वो संकट हैं जो अगले दो वर्षों में आने वाले हैं और दूसरी श्रेणी वो है जो दस वर्षों के संभावित संकट हैं। तो दो वर्षों में आने वाले जो संकट हैं वो है रहन सहन की लागत का संकट, प्राकृतिक आपदाएं और चरम मौसमी घटनाएं, भू आर्थिक टकराव, जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को कम करने में विफलता, सामाजिक एकता का क्षरण और सामाजिक ध्रुवीकरण, पर्यावरणीय क्षति की व्यापक घटनाएं, जलवायु परिवर्तन के प्रति अनुकूलन में विफलता, व्यापक साइबर अपराध और साइबर असुरक्षा, प्राकृतिक संसाधन का संकट और बड़े पैमाने पर अनैच्छिक प्रवासन। और दूसरे जो जोखिम हैं जो कि अगले दस वर्षों में आने वाले हैं वो हैं जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करने में विफलता, जलवायु परिवर्तन के प्रति अनुकूलन में विफलता, प्राकृतिक आपदाएं और चरम मौसमी घटनाएं, जैव विविधता की हानि और पारिस्थितिकी तंत्र का पतन, बड़े पैमाने पर अनैच्छिक प्रवासन, प्राकृतिक संसाधन का संकट, सामाजिक एकता का क्षरण और सामाजिक ध्रुवीकरण, व्यापक साइबर अपराध और साइबर असुरक्षा, भू आर्थिक टकराव और पर्यावरणीय क्षति की व्यापक घटनाएं। जोखिमों का ये वर्गीकरण पांच श्रेणियों में डिवाइडेड था, जिसमें कि आर्थिक, पर्यावरणीय, भू राजनीतिक, सामाजिक और तकनीकी सारे जोखिम शामिल हैं। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की, जो कि है तो संक्षिप्त लेकिन पीटी के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं लोकुर समिति 1965 की। विशेषज्ञों ने इस तथ्य को रेखांकित किया है कि भारत के रजिस्ट्रार जनरल का कार्यालय अप्रचलित मानदंडों का पालन कर रहा है। ये मानदंड लोकुर समिति ने किसी नए समुदाय को अनुसूचित जनजाति के रूप में परिभाषित करने के लिए निर्धारित किए हैं। लोकुर समिति के मुताबिक किसी समुदाय के पिछड़ेपन को निर्धारित करने के लिए कुछ निश्चित मानदंड होने चाहिए। वो है समुदाय की आदिम प्रकृति या लक्षण, विशिष्ट संस्कृति, भौगोलिक अलगाव, बड़े पैमाने पर अन्य समुदाय के साथ संपर्क करने में संकोच करना और पिछड़ापन। सरकार द्वारा विचाराधीन नए मानदंडों में शामिल है राज्य की शेष आबादी की तुलना में शैक्षिक, सामाजिक, आर्थिक पिछड़ापन, ऐतिहासिक भौगोलिक अलगाव, विशिष्ट भाषा या बोली, जीवन चक्र, विवाह, गीत आदि से संबंधित एक मौलिक संस्कृति की उपस्थिति और सगोत्र विवाह या विजातीय विवाह के मामले में मुख्य रूप से अन्य अनुसूचित जनजातियों के साथ वैवाहिक संबंध। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन यानी क्षैतिज आरक्षण। उत्तराखंड के राज्यपाल ने राज्य की महिलाओं के लिए सरकारी नौकरियों में 30 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण को मंजूरी प्रदान की है। क्षैतिज आरक्षण यानी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का मतलब है महिलाओं, ट्रांसजेंडर समुदाय और दिव्यांग व्यक्तियों को एस सी, एस टी, ओबीसी आदि को प्राप्त आरक्षण की तरह ही आरक्षण का लाभ प्रदान करना है। क्षैतिज आरक्षण ऊर्ध्वाधर श्रेणी में भी लागू होता है। इसे प्रत्येक ऊर्ध्वाधर श्रेणी में अलग से लागू किया जाता है। यहाँ प्रत्येक श्रेणी यानी एस सी, एस टी और ओबीसी तथा अनारक्षित में महिलाओं के लिए 30 प्रतिशत आरक्षण स्वतंत्र रूप से लागू होगा। उदाहरण के लिए संविधान के अनुच्छेद 15(3 के तहत आरक्षण। ऊर्ध्वाधर आरक्षण अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण है। इसे कानून के तहत निर्दिष्ट प्रत्येक समूह के लिए अलग से लागू किया जाता है। उदाहरण के लिए अनुच्छेद 16(4 के तहत आरक्षण।
अगला टॉपिक है भारत संयुक्त राज्य अमेरिका व्यापार नीति मंच। तेरहवीं भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका टीपीएफ की बैठक वॉशिंगटन में संपन्न हुई। बैठक में अमेरिका ने लचीले व्यापार पर एक नए टीपीएफ कार्यकारी समूह के निर्माण पर बल दिया। ये कार्यकारी समूह व्यापार सुविधा, श्रम, पर्यावरण और बेहतर विनियामक प्रथाओं सहित आपसी हित के मुद्दों पर व्यापार केंद्रित द्विपक्षीय चर्चा के लिए एक संरचित ढांचा प्रदान करेगा। इसके अलावा दोनों देशों के बीच डब्ल्यूटीओ से जुड़े कई विवादों का समाधान खोजने पर बल दिया गया है। टीपीएफ व्यापार के क्षेत्र में दोनों देशों के बीच निरंतर जुड़ाव तथा द्विपक्षीय व्यापार और निवेश संबंधों को आगे बढ़ाने का एक मंच है। टीपीएफ की सह अध्यक्षता भारत की ओर से वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय तथा अमेरिका की तरफ से यूनाइटेड स्टेट्स ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव यानी यूएसटीआर द्वारा की जाती है। अगला टॉपिक है सीमा शुल्क चिन्हित आयातित माल की मूल्य घोषणा में सहायता नियम 2023। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने ये नियम आयातित वस्तुओं के कम मूल्यांकन की जांच के लिए जारी किए हैं। इससे पहले सीबीआईसी यानी केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने ये तथ्य प्रस्तुत किया था कि ऐसे कई कंसाइनमेंट्स दर्ज किए गए हैं जिनमें शुल्कों से बचने के लिए उत्पत्ति के नियमों का उल्लंघन किया गया है और साथ ही मुक्त व्यापार समझौता मार्गों का भी उपयोग किया गया है। इन कंसाइनमेंट्स का कम मूल्यांकन करके शुल्कों से बचा गया है। तो इसी तरह के कंसाइनमेंट्स पर सख्ती बरतने के लिए और इनको नियमों के तहत लाने के लिए ये नए नियम लाए गए हैं। इसमें सीबीआईसी चिन्हित वस्तुओं की एक सूची जारी करेगा। इन वस्तुओं का उचित मूल्य बनाए रखने के लिए इस सूची की सख्त निगरानी की जाएगी। इसके लिए दो समितियों का गठन किया जाएगा, प्रारंभिक जांच के लिए संवीक्षा यानी स्क्रीनिंग समिति और विस्तृत जांच के लिए मूल्यांकन समिति। वस्तुओं के आयातक को यूनिक क्वांटिटी कोड का इस्तेमाल करके चिन्हित वस्तुओं के मूल्य की घोषणा करनी होगी। आपको बता दें कि इस कोड का इस्तेमाल जीएसटी व्यवस्था के तहत मात्रा को मापने के लिए किया जाता है। डिजिटल इंडिया भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम। केंद्र सरकार ने यह सूचित किया है कि अब तक देश के 6 लाख से अधिक गांवों में से लगभग 35% गांवों के भू संपत्ति मानचित्रों को डीआईएल आरएमपी के तहत भू संदर्भित किया गया है। भू संपत्ति मानचित्र भूमि अभिलेखों का एक डिजिटल रूप है। ये भूखंडों के अलग अलग हिस्सों की समग्र सीमाओं को उनकी लंबाई, क्षेत्रफल और दिशा के आधार पर प्रदर्शित करता है। डीआईएल आरएमपी को ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत भूमि संसाधन विभाग कार्यान्वित करता है। ये एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इस योजना को वर्ष 2023-24 तक विस्तार दिया गया है। इसे अपने मूल लक्ष्यों की प्राप्ति के साथ साथ कई नई योजनाओं के लिए अपने दायरे को बढ़ाने के लिए विस्तारित किया गया है। इस योजना के तीन घटक हैं: भूमि अभिलेख का कंप्यूटरीकरण, सर्वेक्षण या पुनर्सर्वेक्षण और पंजीकरण का कंप्यूटरीकरण।
और अब बात करते हैं one world one sun one grid यानी ओवोसोग की। Union India Myanmar Thailand interconnection योजना अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के तहत one world one sun one grid कार्यक्रम के अनुरूप है। ओवोसोग को वर्ष 2021 में कोप 26 के दौरान भारत और यूनाइटेड किंगडम ने संयुक्त रूप से लॉन्च किया था। इसका उद्देश्य सीमाओं के पार सौर ऊर्जा आपूर्ति को जोड़ना है। इसे विश्व बैंक की तकनीकी सहायता से विकसित किया जाएगा। इसके तीन चरण हैं। इस योजना में पहले चरण के तहत एशियाई महाद्वीप के भीतर इंटरकनेक्टिविटी अपेक्षित होगी। दूसरे चरण में अफ्रीका को इससे जोड़ा जाएगा और तीसरा चरण ग्लोबल इंटरकनेक्शन के बारे में है। अगला टॉपिक है भारतीय खाद्य संरक्षा और मानक प्राधिकरण, फसाई। फसाई के एक सर्वेक्षण के अनुसार परीक्षण के दौरान 15 प्रतिशत संपूरक आहार उपभोग के लिए असुरक्षित पाए गए हैं। संपूरक आहार का अनियंत्रित सेवन और खराब गुणवत्ता वाले उत्पाद हृदय संबंधी स्वास्थ्य और किडनी को प्रभावित कर सकते हैं। फसाई स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। ये एक स्वायत्त सांविधिक निकाय है। इसे खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006 के तहत स्थापित किया गया है। फसाई 2006 ऐसे कई अधिनियमों और आदेशों को समेकित करता है, जिनकी मदद से अलग अलग मंत्रालय खाद्य संबंधी मुद्दों का प्रबंधन करते हैं। ये खाद्य वस्तुओं के निर्माण, प्रसंस्करण और वितरण का विनियमन और निगरानी करता है और साथ ही उपभोक्ताओं के लिए सुरक्षित और पौष्टिक भोजन भी सुनिश्चित करता है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। Very short range air defence missile system. रक्षा अधिग्रहण परिषद ने very short range air defence missile system के तहत मिसाइल प्रणाली की खरीद के लिए आवश्यकता की स्वीकृति यानी एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी प्रदान की है। ये एक man portable air defence system है। इसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया है। ये प्रणाली कम दूरी पर निम्न ऊंचाई वाले हवाई खतरों को लक्षित कर सकती है। ये सतह से हवा में मार करने वाली हल्की और पोर्टेबल मिसाइल प्रणाली है। इसे किसी व्यक्ति या छोटे समूहों द्वारा विमान या हेलीकॉप्टर्स को नष्ट करने के लिए दागा जा सकता है। इसे दोहरे प्रणोद वाली ठोस मोटर द्वारा गतिमान किया जाता है। इसमें मिनिएचराइज्ड रिएक्शन कंट्रोल सिस्टम और एकीकृत वैमानिकी सहित अनेक नवीन प्रौद्योगिकियां शामिल हैं। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।